हेलो गाइस कैसे है आप लोग स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि Vivo Y27 फोन में आप लोग होच्पोट पासफोर्ट को कैसे चेंज कर सकते हो अगर आपके पास एक Vivo Y27 फोन है और इस फोन में आप लोगों को होच्पोट पासफोर्ट को चेंज करना है आपका जो होच्पोट का पासफोर्ट है वो सभी को मालिम पर चुका है या किसी ने बहुत सरे लोगों ने आप लोगों का होच्पोट से पहले ही कनेक करके रखा है तो अभी जो है उस automatically कनेक हो रहे है तो आप लोगों को जो है उस password को change कर देना है तो कैसे आप लोग hotspot password को change करोगे गाईज तो आज के वीडियो में मैं ही बताओंगा आप लोगों को इसलिए वीडियो को फीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर से कर लिजिए तो चलिए गई इस फीडियो को स्टार्ट करते हैं होट्सपोर्ट पास्वोर्ट को चेंज करने के लिए आपको सबसे पहले जो है अपने फॉन के सेटिंग्स में जाना है सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पर से आप लोगों को नीचे स्क्रोल डाउन कर लेना है तो यहाँ पर उपरत की तरह भी एक ओप्शन होगा गाईस नेटवर्क एन इंटरनेट का तो इस नेटवर्क एन इंटरनेट के ओप्शन पे क्लिक कर दीजिए क्लिक करने के बाद देख सकते हैं आपर एक hotspot and chattering का एक option होगा guys तो इस option पे click करेंगे Click करने के बाद आपर देख सकते हैं पहला वाला जो option है wifi hotspot का तो इस wifi hotspot पे click कर देंगे Click करने के बाद सब्से पहले तो आप logo को hotspot को on करना होगा तभी आपके phone में settings on होंगे पर डाल दीजिए डालने के बाद OK का ओप्शन आएगा OK पर क्लिक कर दीजिए ऐसा करते ही आपका जो होचपोट पासवोट है गाईस वो चेंज हो जाएगा तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Vivo Y27 फोन में होचपोट पासवोट को चेंज कर सकते हो तो कैसा लगा आप ल